दोस्तों, आप सभी को हमारे इस वीडियो में बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों मैं शिवम अपने YouTube channel technical Shivam पे स्वागत करता हूं। दोस्तों आज इस video के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं कि जो अपने Instagram के अकाउंट के अंदर tag setting open करते हैं तो वहां पे आपको एक सेटिंग देखने को मिल जाती है manually approved tags, यानी कि इस सेटिंग से क्या होता है Instagram अकाउंट के अंदर और आपके tag setting के अंदर, वही मैं आपको पूरा डिटेल्स में बताने वाला हूं ताकि आपको पता चल जाए और आप भी अपने Instagram अकाउंट के अंदर tag setting के अंदर इस सेटिंग को आप यूज कर सके, ताकि आपको पता चले कि आखिरकार इस सेटिंग से क्या परिवर्तन पड़ता है। तो वीडियो थोड़ा ध्यान से देखना पड़ेगा, तभी आपको पता चलेगा कि आखिरकार Instagram के tag setting के अंदर manually approved tag setting से क्या होता है। तो चलो दोस्तों आज का वीडियो कर लेते हैं स्टार्ट। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले हमारी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिए। अब यहाँ पे आपको करना क्या है, अपने Instagram अकाउंट के अंदर privacy setting open करना है, वहां पे टैग्स मिलेगा, आपको इस पे क्लिक करना है। यहाँ पे ये सेटिंग देखने को मिल जाती है। तो इस सेटिंग से होता क्या है वो मैं आपको बता देता हूं। तो यहाँ पे मैं आपको बताता हूं कि इसका मतलब क्या है। तो सबसे पहले मैं इसे यहाँ पे बंद कर देता हूं। उसके बाद देखने को मिलेगा कि यहाँ पे अलाउ टैग्स फ्रॉम, यानी कि जैसे आपको कौन कौन बंदा टैग्स कर सकता है अपनी पोस्ट के अंदर, अपनी स्टोरी के अंदर, अपने वीडियो के अंदर। तो यहाँ पे आप अगर एवरी वन क्लिक करके रखते हैं तो आपको सभी लोग यहाँ पे टैग्स कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि उनमें से कोई एक ऐसा फ्रेंड है जिससे दोस्तों आप चाहते हो कि वो हमें टैग करे तो हमें पता चले और हमें यहाँ पे अप्रूव करने का ऑप्शन मिले, जब तक हम यहाँ उस पोस्ट को पब्लिश ना करें तब तक वह बंदा हमें टैग्स करके हमारे अकाउंट के अंदर पोस्ट पब्लिश ना कर सके। जो अपने अंदर करता है किसी भी फोटो को तो हमें यहाँ पे टैग्स में लाए, टैग्स में ऐड करे हमारे अकाउंट को, तो यहाँ पे हमें ऑप्शन देखने को मिले। तो इस सेटिंग का यही मतलब है, इस पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे देखने को मिलेगा manually approved tag. सबसे पहले आपको इसे इनेबल करना है। उसके बाद जो भी आपको बंदा टैग्स करेगा तो यहाँ पे उसकी पोस्ट एक पेंडिंग में लग जाएगी। अब यहाँ पे आपको वो पोस्ट देखने को मिलेगी जो बंदा आपको टैग्स करेगा। फिर दोस्तों आप यहाँ पे उस पोस्ट को अप्रूव दे सकते हैं, यानी कि कर सकते हैं, उसे परमिशन दे सकते हैं कि हाँ भाई ठीक है, आपने हमें टैग किया है, आप इसे पब्लिश कर सकते हैं। दोस्तों आपको यहाँ पे सारी वो पोस्ट वो वीडियो देखने को मिल जाएंगी जिन वीडियो और जिन पोस्ट के अंदर आप टैग्स किए जाते हैं। तो दोस्तों इस सेटिंग का यही मतलब है कि यहाँ पे आप मैन्युअली अप्रूव यानी कि टैग्स किए हुए फोटो को आप अप्रूव करने के लिए इस सेटिंग को इनेबल कर सकते हैं। तो मैं आशा करूंगा आज आपको पूरा डिटेल्स में पता चल गया होगा कि आखिरकार tag setting के अंदर इस सेटिंग को कैसे यूज करते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, इस वीडियो के लिए इतना ही। वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।